इस प्यार को क्या नम दुके इस एपिसोड में अर्नो को गरिमा का सच पता चलता है तो गुसे में घर से चला जाता है। और इस तरब खुशी के साथ सारे लोग अर्नो का इंतजार करते हैं। जब भी कोई गाड़ी आती तो खुशी को लगता अर्नो ही आया होगा। खुशी ने सोच कर रखा था कि जब अर्नो आयागा तो लेट आने के लिए उसे डाटेगी। पर अर्नो के जगा दादी आकर सबको गरिमा का सच बता कर शादी का माहौल खराप कर देती है। खुशी गरिमा को डिफेंड करती है क्योंकि उसे तो इस बात का बिल्कुल पता ही नहीं था। दादी इतने कड़वे सब्दों का प्रयोग करती है कि किसी का भी मन करेगा कि शादी तोड़कर गर चले जाए। और गरिमा के सोरी बोलने से प्रोब्लम सोल हो जाए इतनी चोटी बात भी नहीं थी। खुशी के आथ से कंगन वापस लेना, मंडप के आग बुजा देना, परिवार्ज की बेज़ेती करना ये सब दादी के लिए आसान था क्योंकि वहाँ पर अर्नो नहीं था। खुशी को सबने समझाये पर खुशी अर्नो का इंतजार करती रही। खुशी को अपने प्यार पर भरोशा था और दादी को अपने पोते के गुसे परुशा तो बहुत आया था पर खुशी के बारे में खयाल आये कि उसकी तो कोई गलती भी नहीं। अर्नो ऐसे लोगों में से नहीं था जो अच्छे वक्त में प्रोमिस करके बुरे वक्त में भूल जाए। अर्नो पहली बार इतना रोय था लेकिन उसने वापस जाने का डिसाइट कर लिया था।